Question number ninth is if 460 divided by a natural number. 460 को किसी नेचुरल नंबर से डिवाइड कर रहा है, मतलब 460 है कोई तो नेचुरल नंबर जिससे उसको डिवाइड किया जा रहा है। The quotient is 6 more than 5 times of the divisor. Sir यही नहीं समझ में आ रहा है कि डिवाइजर क्या होता है, कोसेंट क्या होता है, रिमाइंडर क्या होता है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, पहले हम लोग वो देखेंगे कोसेंट रिमाइंडर ये सब होता क्या है। फॉर एग्जाम्पल सपोज यहाँ पे कोई नंबर है 7 और उसको मैं 2 से डिवाइड कर रहा हूँ, तो 2 3 जा 6, अरे वाह ये क्या 1, तो ये तो आपको बचपन से आता है, बट यहाँ पे ये कन्फ्यूजन सर कौन सी चीज़ें क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो बच्चे लोग ये क्या कर रहा है, 2 7 को डिवाइड कर रहा है ना, तो इसको हम लोग बोलेंगे डिवाइजर। 7 जो होता है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, डिविडेंड। क्या बोलेंगे, डिविडेंड। जो ऊपर होता है इसको हम लोग बोलते हैं कोशेंट। क्या बोलते हैं, कोशेंट। और जो यहाँ पे है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिमाइंडर। यहाँ पे क्या पूछा था, कोशेंट is, मतलब जो यहाँ कोशेंट है वो क्या है, इज 6 मोर देन, 6 ज्यादा है, 5 टाइम्स ऑफ द डिवाइजर, डिवाइजर का 5 टाइम्स और उसमें 6 ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, कोशेंट। मतलब डिवाइजर का 5 टाइम्स, मतलब डिवाइजर को हम क्या लेंगे, एक्स लेंगे। क्या लेंगे, एक्स लेंगे। अगर आप डिवाइजर को एक्स लेते हो, अभी इसी क्वेश्चन में हम लोग फ्रेम करते हैं, सपोज मैंने डिवाइजर क्या लिया, एक्स लिया, तो मेरा कोसेंट is, quotient equal है किसके, 6 more than 5 times of the divisor, मतलब डिवाइजर का 5 टाइम्स में 6 को ऐड करूंगा तो ये मुझे क्या मिलेगा, कोसेंट मिलेगा। एंड रिमाइंडर इज 1, तो हमें रिमाइंडर क्या मिलता है, 1 मिलता है। Find the quotient and divisor, means हमें यहाँ पे कोसेंट क्या ये फाइंड आउट करना है, डिवाइजर क्या ये फाइंड आउट करना है। रिमाइंडर 1 हमें ऑलरेडी दिया हुआ है, तो कोसेंट और डिवाइजर हमें फाइंड आउट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, let divisor be x, divisor हमारा क्या है, एक्स है, और यहाँ पे कोसेंट क्या है, quotient equal to 5 times और 6 मोर देन, ये हमारा क्या कोसेंट है। बट सर ये तो इजी, बट आगे क्या, 460 डिविडेंड, यहाँ पे 460 डिविडेंड दिया है तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं ना 460, ये तो हमारा मिस हो गया था।
ठीक है, तो यहाँ पे एक फार्मूला होता है, आपने स्कूल सेक्शन में सीखा होगा कि जो डिविडेंड है, dividend equal to divisor into quotient, dividend equal to divisor into quotient plus remainder, ये हमारा फार्मूला होता है। उस फार्मूले को हम लोग यूज करके इसको सॉल्व करेंगे। बहुत ही ईजी है। पहले वो फार्मूला यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, तो फार्मूला मैं लिख देता हूँ डिविडेंड, क्योंकि इससे हमें क्या मिले, quadratic equation, dividend equal to divisor into quotient plus remainder. तो यहाँ पे हमारा डिविडेंड कितना है, 460, which is equal to divisor क्या है, डिवाइजर एक्स, क्वोशेंट क्या है five x plus six, multiply में इसको ब्रैकेट लिख सकते हैं, प्लस रिमाइंडर हमें वन आता है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे वन। इससे क्या होगा, 460 इक्वल टू एक्स से इसे मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा, five x square plus six x, क्योंकि इसका इससे मल्टीप्लाई होगा, और प्लस वन। अभी यहाँ पे ये क्या पॉजिटिव उधर जाएगा तो क्या होगा निगेटिव, तो zero equal to five x square plus six x plus one minus four sixty. So this is zero equal to five x square plus six x minus, subtract करेंगे तो ये बिगर नंबर है तो यहाँ पे नाइन माइनस आएगा, और इसमें वन कम करें तो क्या हो जाएगा फोर फिफ्टी नाइन। अभी जो राइट हैंड साइड में उसे हम लेफ्ट हैंड साइड में लिखेंगे और यहाँ का जीरो उस तरफ भेजेंगे, तो this is five x square plus six x minus four fifty nine equals to zero. अब यहाँ पे क्या करना है, हमें इसको factor method solve करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे रफ वर्क कर रहा हूँ जिससे आपको इजीली समझेगा। बहुत इजी क्वेश्चन है, थोड़े से आपको कंसेप्ट याद रखने हैं। यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या फाइव है और यहाँ पे क्या माइनस फोर फिफ्टी नाइन, तो यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ फाइव को एज इट इज लिख रहा हूँ इंटू ये क्या हो जाए minus nine into fifty one करेंगे तो हमें यही मिलेगा, क्योंकि ये क्या नाइन हो रहा है और ये फोर्टी फाइव। तो अगर ये दोनों को हम लोग साथ में लेते तो ये क्या होगा माइनस फोर्टी फाइव, और इसको हम लोग अकेले लेंगे तो ये क्या होगा फिफ्टी वन होगा। तो ये दो जो दो फैक्टर हमें मिल रहे हैं, अगर इसको हम यहाँ से मैच करेंगे तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हम कहीं ना कहीं यही हम यहाँ पहुँचेंगे, और इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये क्या होगा प्लस सिक्स एक्स आएगा। तो ये हमारे लिए इजी हो जाएगा कैलकुलेशन के लिए। तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा फाइव एक्स स्क्वायर, अभी हम लोग सिक्स एक्स की जगह क्या लिखेंगे फिफ्टी वन, यहाँ पे क्या बड़ा नंबर है तो पहले हम फिफ्टी वन एक्स लिखेंगे माइनस फोर्टी फाइव एक्स और minus four fifty nine, minus four fifty nine equals to zero. यहाँ पे जो है एक्स को कॉमन लेंगे क्योंकि फाइव का मल्टीपल फिफ्टी वन नहीं है, तो एक्स को कॉमन लेंगे तो हमें यहाँ पे मिलेगा five x plus fifty one, और जो हमें यहाँ पे मिला हम लोग वही लिखेंगे five x plus fifty one equals to zero.
इसमें इसको डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, नाइन, तो माइनस नाइन, क्योंकि नाइन फाइव या फोर्टी फाइव एक्स और इन दोनों मल्टीप्लाई करो तो माइनस, इन दोनों मल्टीप्लाई करो तो ये मिलेगा। तो यहाँ पे हमें five x plus fifty one one bracket में and x minus nine in other bracket. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट जी, जीरो मीन्स what, इसके ईच कंपोनेंट क्या होंगे, जीरो होंगे। सो यहाँ पे five x equal to minus fifty one, so x equal to minus fifty one upon five, और यहाँ पे एक्स इक्वल टू क्या होगा, नाइन। अब यहाँ पे क्या होगा, जो हमारा, जो हमारा डिवाइजर है वो क्या निगेटिव होगा कि ना, नहीं होगा, डिवाइजर कभी भी निगेटिव नहीं होता है। तो ये क्या है, पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या होगी, हमें x की वैल्यू नाइन लेना पड़ेगा। x क्या होगा हमारा, नाइन होगा। इसके आगे का पार्ट हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करेंगे। X क्या है, x हमारा नथिंग बट क्या है, यहाँ पे हमारा डिवाइजर है। सो डिवाइजर हमारा क्या x है जो कि हमें नाइन मिला है, और हमें क्या पूछा, कोसेंट। तो कोसेंट हमने क्या मिला था, quotient is six more than five times, मतलब फाइव एक्स प्लस सिक्स, मतलब five into nine plus six. पहले ऐड मत करना गलती, पहले बोर्ड मास के रिकॉर्डिंग पहले मल्टीप्लाई होता, तो ये क्या होगा फोर्टी फाइव प्लस सिक्स, तो ये क्या होगा फिफ्टी वन। तो यहाँ हमारा फाइनल आंसर क्या होगा, कोसेंट एंड रिमाइंडर पूछा था, quotient is the quotient is fifty one and divisor is nine.
Thanks for watching.